कल हम लोग ने परिक्षित जी का चरित दिस परश किया हम लोग के जीवन में भी तक्षक चल चुका रहता है जिस प्रकार से परिक्षित को ये शाप था इस साथ दिन में उसकी मृत्य होगी उसी प्रकार से जिस शरीर को हम लोग इतना पालते हैं उसके लिए सब कुछ करते हैं वो बहुत जल्दी खो जाता है ज्यान दिजएगा एक ऐसी अनुभूती होती है और अगर ऐसा हो जाए तो भगवान की बड़ी कृपा है कि जब ऐसा लगे कि हमारे पास जो कुछ भी है हमारा धन, हमारा इश्वर, हमारा परिवार यह हमको हमारा कही न कही से जो हमको चाहिए हो नहीं दे पारा है As long as we find the world can give me the solution we are not fit totally to listen to the Bhagavad हम आप से प्रश्ण करते हैं कि ऐसा आपको लगता है कि हमारे जीवन का समधान हमारा संसार कर देगा और अगर हमें नहीं लगता होता तो शायद हम लोग इतना संसार से अपिक्षा भी नहीं करते हैं पूरे जीवन भर हमको लगता है कि धन हमारा समधान कर देगा हम अपने कांटेक्ट बनाते हैं लगता है कांटेक्ट हमारा समधान कर देगा हम अपने परिवार से संबंद बनाते हैं इतना बढ़ाते हैं समय देते हैं हमको लगए था है कि परिवार हमारा समस्या का समध्णान कर देगा ऐसे अधसर आते हैं जब आपको यह अन्भव होगा कि हमारे इस समस्या का समध्णान संसार में कोई नहीं कर पाएगा और अरजुन के साथ भी एही हुआ पर एक्षित जी के साथ भी आई होगा ने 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 हमको लगता है कोई समधान कर देगा कोई भी परिस्थिती थोड़ी देर के लिए कुछ बातों का समधान करेगी लेकिन समस्या बनी रहती चाहे जितना भी हम इकटा कर ले ऐसा बुलते हैं जब अलिक्जेंडर की मृत्य होने वाली थी तो उसने कहा कि जब हमारा ये कॉफिन होता है क्या बुलते हैं उसको है शव पेटी बड़ी शुदिन दी रही उससे उसने कहा कि ऐसा करिएगा हमारा दोनों हाथ बाहर निकाल दी जाएगा बंद कॉफिन में हमको मत ले जाना दूसरा काम ये करिएगा कि जो आर्मी के हमारे सेना के अधिपती हैं उनको बुला के सामने खड़ा कर दीजएगा और तीसरा काम ये करिएगा कि जितने हमारे देश के डॉक्टर्स हैं वैद हैं उनको खड़ा कर दीजएगा किसी ने का क्यों भाई ये तीन चीज क्यों करें का जिससे लोगों को पता चल जाए जिसने पूरी दुनिया जीती आज खाली हाथ उसके पास कुछ भी नहीं है दूसरी बाद जिस आर्मी जिस सेना के अधिपती ने सब को हराया उस मृत्य को नहीं हरा पाती और तीसरी बाद जो डॉक्टर जो वहिद्य सब कर इलाज करते हैं उनके पास इसका इलाज नहीं है हम अपने आपको अतिशे शक्ती ही ननभाग कर रहे हैं ऐसा बहुत बार होगा हमारे जीवन में आपके पास बहुत बड़ी चीज़े होंगी बहुत बड़ा टैलेंट होगा बहुत बड़ा कौलिफिकेशन होगी योगिताएं होंगी लेकिन आपके मन को न तो वो कंटेक्ट न तो वो टैलेंट ना डू योकिता ना आपका शरीर कोई नहीं हमारा साथ उस समय देता है और यही परिस्थिती परीक्षित जी के सामने भी दे आप कुछ नहीं कर पाएंगे लगता है कि हम कुछ कर ले जाएंगे अरजुन जैसा महान योद्धा गीता तो आपने पढ़ए होगा हाँ तो बोलिया उसकी प्रिष्ट भूमी तो पता है बारा साल तक उसने तैयारी किया किवल युद्ध की और जिस समय उसके युद्ध की परिक्षा होई उसने बोला भगवान से किसके साथ युद्ध करनाव हमको बताईए और भगवान ने जैसे ही उसका रत खड़ा किया आपने उसकी हालत देगी इतना प्रदिभा कि वो स्वर्ग चला गया साशरीर उसका नाम सब्विसाचिन बाए हाथ दाहिने हाथ दोनों तरफ से वो धर धरी था उसने शिव जी को खुश किया था जानते हैं कैसे पूजा करके नहीं युद्ध में खुश किया था शिव जी से उसने पाशुपत अस्तर प्राप्त किया था याद है ना आपको वहीं अरजुन एक युद्ध भूमी में रोने लगता है जो पहला शिलों के दूसरी आद है का कोई बोलेगा तम तथा बोलिए तम तथा कृप्या विष्टम अशुरू पूरुना कुलेक्षणम वो अरजुन के आँख में आसु आ जाता है क्या आपको ऐसा नहीं लगता कि जो कुछ आपने कमाया जो कुछ आपने खटा किया ऐसे ख़ण आते हैं और ऐसे ख़ण आएंगे कि आप उनका कोई मतलब नहीं रचाता है जितना तीवरी अन्भा होगा कि जगत का हमें सहाना तो लिया हमने सपोर्ट लिया वर्ल का हमने इतनी चीज़ों के खटा किया इतने लोगों को हमने समय दिया लेकिन इस समय जब हमें जरुवत है हमारे मन के शांती की हमारे मन के अंदर सुरक्षा का भाव की हमारे मन के अंदर एक विश्वास की वो नहीं हमारे पास जब हमारा ये अनुभव, जब हमारी ये निष्ठा बहुत पक्की हो जाएगे कि ये जगद हमको वो नहीं दे सकता जो हमें चाहिए और याद रखिएगा, जब आपको को आज ये अन्भव हुआ और हम सब को वो अन्भव समय समय से होता है लेकिन हम लोग परिक्षित नहीं बन पाते है हमको लगता है ये ने तो कुछ और ही हो जाएगा एक जनी भगवान से प्रार्तना करे बहुत भगवान हमें ये चीज़ दो उसके बाद उन्होंने दूसरे से भी मांगा तो हमने उनसे का कि आपने भगवान से मांगने के बाद दूसरे से काम यू मांगा बहुत अगर भगवान नहीं करें कोई तो करेगा भगवान मानलो नहीं करें हमने का आप निश्चित समझे भगवान नहीं करें आपक किसी और सही पूचछ तों किना हमारी सारी प्रशक उत्तर देने की इच्छ तवी घटम हो गएगी अजब तुम कहते ये कि नहीं हम इस प्रशन का उत्तर सुने मुने भूजन करेंगे सोईग नहीं एक दिन दो दिन हम ऐसे ही रहेंगे तो शायद हम नहराहनी पाते हैं तुमको प्रश्न का उत्तर एक गंटी में ही दे देते आप बताओ आप जिस भगवान को पकड़ते हैं आप उनसे कोई चीज मांगते हैं और फिर हमने जगत से वो चीज मांगा तो भगवान के अंदर कितना उस्सार है को उस इस इस्चा को पूरी करनेगा रहेगा हमें तो नहीं लगता पर इक्षित की स्थिती आजा गई उसको यह लग गया कि हमारे साथ दिन के अंदर इतना कुछ हमें जीवन में बटो रहा है वो हमारे किसी खास काम कर नहीं आता देखो आप जो यश बोलते हैं न यश भी बहुत कम गुमर वाला होता है कुछ भी खास उसमें कामी नहीं आता हमारा या हमने एक से एक यशस्वी लोग को बहुत दुखी देखा है करिकिटर जो बहुत यशसवी उनको दुखी देखा है पलिटीशन को देखा है फिल्मिस्टार को देखा है आमको लगता है तो इस अच्छा ही है ऐसा अनुभा जब हो जाए यही परिक्षित की मनस्तिति हमारे पास है थोड़ी देर के लिए हम नहीं किते हैं आप ऐसा बन जाए हम बोलते एक घंटे के लिए उस मनस्तिती को बना करें बोले ते सुनिये साथ दिन में हमको कुछ होगा तो नहीं हम भाई हम क्या हम न पहली बोल दे कि साथ दिन सब करते हैं ऐसा जब हुआ तो परिक्षे जाए औ और सर्वत्याक का संकल्प उनके अंदर उठा उमने कल्ब बोला था कि जब कुछ छूट जाए और आपको अच्छा लगे आप जानिएगा कि आपकी स्पिरिच्वल प्रोग्रेस हो रही है फिर से मुखत देखे आपको बता है जिन्दकी कुछ न कुछ चीच छीनती रहती है कुछ देती है कुछ छीनती है छीनती जाता है कि देती जाता है वह आप सोचेगा रेकिन छीनने के बाद एक संत्वे नरसिम है था आपने शायद नाम सुना सुना है नाम वैशन और जनत तो तेने कही है जो होता है ऐसे हाथ किया और लगे नाचने का अज हमारी एक आ सकती थी वो भी चले गई हम लोग तो ना कुछ छिनने के बाद इतने दुखी हो जाए अरे गया गया हमारा एक अटेश्मेन गया एक जगा तहाँ जह हम बहुत सोचते थे उस जगे को आज हमको नहीं सोचना पड़ेगा पर इक्षिज जी तयारत है हम तो बोलते हैं इस से पहले कि कोई हमको छोड़े हमारे मन में उनको छोड़ेना चाहिए आपको एक बात बताते हैं आपको शायद सुनके बहुत अच्छी न लगे लिकिन हमारा काम तो बोल नहीं है इंदी में बोलने हैं हाँ तो बोलने हैं यह जो जगत है बोड़ी बेवफा जगाएं अरे सबसे बेवफा हमारा बताएं क्या है शरीर इतना हमने सुबे से इतने महीनों से अम तेल लगा रहे हैं शरी में पर हमारे जैसे बाल के लिए बतानी इतना हमने अच्छा कपड़ा पहना इतना हमने बोजन करवाया और यह बिना बताया चल देता है और तो और अगर कहीं दर्द नहों जाए गुटने में हो जाता है अगर आपको शरीर की तक्लीफ हो गई तो गुट तो दुश्मन की जरुवत नहीं है आपके पास एक रेड अगया पिता भाई में कौन हमारा साथ रहता है हम बच्पन में थे एक हमारा दोस्त था एक दरुशन नहीं का सुनो हम लोग वादा करते हैं हमने कर क्या वादा है उले हम लोग साथ जिएंगे साथ मरेंगे हम काफी पी रहते हैं हम कहां से आ गई गई हम झाले के लिकों हम ने कहा देखो अगर हम मर गया तुम मर जाओ तो हमें कोई प्रापलम नहीं है साथ जीनगे यूँ चल जाएगा लेकिन साथ परने में तुम मत मनना मैं ले हम यह वादा नहीं करेंगे अहां बताओ बच्पन जिले के कितने लोगों ने आप से बोला कि हम आपके हैं आपके साथ रहेंगे परिक्षित को जब यह अन्भव हुआ उस अन्भव के बाद वो गंभी रवस्ता में श्रीमत भागवत का श्रवन करने के लिए बैठे ऐसा लिखा है भागवत में जब बहुत पुर्णी का उदय होता है तब यह श्रवन करने का उसा रहत आप बुलिंग भाई बड़े पुर्णी शाले अरे तो हमको प्रवचे नहीं मिलेगा उससे भी बड़ा पुर्णी चाहिए तो परिक्षित जी ऐसे श्रोता थे और वक्ता कौन है शुक्देव जी वक्ता है ऐसे वक्ता है हमने कल बोला था कि जिस काचित तयार है उसके ज कभी-कभी लोग बोलते हैं स्वामी जी हमारे गुरु नहीं है हम कहें आप शिष्षिभाव में आईए एक जनने हमसे बोले हम एड़टीजमेंट दे दें क्या पेपर में हमने काउन सा गुरु वांट इट प्लीज अपलाए हमने कहा तो आप ही गुरु हुए अरे ऐसे त को आपके लिए भेजेगा और शुगदेव जी के बारे मैसा बताते हैं थोड़ी सी कथा रहेगी और थोड़ा सा अध्यात्मी करत रहेगा ऐसा बोलते हैं शिव जी पार्वती जी को कथा सुना रहे थे भागवत की हां तो जैसे आप लोग हुंकार भरते न हुम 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 अब एक सुगा वहां बैठा हुआ था पैरिट अब जो पैरिट बैठा हुआ था उनको लगा ही कथा बंदा हो जाए तो वो जो है न हुम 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 हैसे ऐसे करने लगा काफी जब कथा पूरी होने को आई शिव जी ने देखा पार्वती जी तो समाधी में यह का यह तो भाई गलत बात है तुमने तो हमारी आग्या ने लिया और इतनी बड़ी कथा सुन लिया तो उन्होंने अपना तृशूर लिया और उसके उपर फेका वो जो सुग्णा था जो शुक था वो पैरिट हां क्या वो लेंगे हिंदी में तोता जिसको बोलते हैं हां व वो चला गया व्यास जी की पत्नी के गर्म में जाके छिप गया अपने शरीर चोड़ दिया जीव के रूप में उनकी गर्म में छिप गया अब उनका तेज इतना था कि अब तृशू लानी पाया हो चला अब सुनिएगा वो जो जीव था जो शुक बना हुआ था वो ऐसा बोलते हैं बाहर ही नहीं आया है उनके उदर से व्यास जी बड़े परशान लोग कहें बाई रोज बाहर आओ बाहर तो आओ उसा बोलते हैं 16 साल का हुआ उसने एक वादा लिया बोले बाहर माया है पहर आप माया पती को बुलाएं फिर हमाइंगा तो नहीं भगवान कृष् किया और निकल कैसे भाग गए और यसी लिखते हैं यम प्रभ रजन्तम अनुपेतम अपेत कृत्यम द्वई पायनों विरह कातना जो हमा उनके कोई संस्कार नहीं हुए थे ना तो उनका मुंडन हुआ ना तो उनको सन्यासुआ ना तो ब्रह्मचारी बने कुछ नहीं संस् होता है जहां विकार होता है चोकि उनके में कोई विकारी नहीं था तो संस्कार के अतीत थे वो यह शुग यह था और उन्होंने देखा दूर जाके उनके पीचे पीचे व्यास जी आ रहे थे कुछ इस्त्रियां नग निस्नान कर रही थी इन्होंने उनको देखा किसको को पीछी पीछे व्यास जी आये दोरे दोरे तो जो ये इस्त्रिया थी नोने तुरंट कपड़ा अपना पहना व्यास जी बड़ा नहीं तो बड़ी गलत बात है क्यों मुले हमारा लड़का यूवा है अभी-भागा हम ब्रद्ध तुमको हमसे इतना लज्जारिय कहा वह सबकी आत्मा के साथ एक कुछ है ना शरीर पे कपड़ा रहता था और पूरा शरीर धूल से भला रहता था एकदम शोड़श वर्ष की अवस्ता थी और ये ऐसी हमारे स्रेश्ट वक्ता है कोई छोटी मोड़ी वक्ता नहीं तो व्यास जी से भाग गए हम आएंगे इस बात को कैसे व्यास जी के पास फिर आए इसको जब दर्शम इसकंद आगे बढ़ेंगे तो ये बात आएंगे ऐसे सुन्दर वक्ता ने हमारा दर्शम इसकंद लेगा लेको जब तक ऐसा नहों हमको विश्वास ने लगता है ये भागवत में क्या है ऐसी इसी लीला हैं दर्शम इसकंद में कि अपने मन को आप भिगोने के लिए ध्यार रही है आप ध्यान दे को सुनिए गा आप इच्छा के साथ सुनिए गा यसे कोई आपके बेटे के बारे में बताता है ना तो आप ऐसे नहीं सुनते हैं बताओ भई राजो के बारे में बताओ आप अपने फोन किया मेर का हाँ हो कुछ बता रहा है आपने बारे माँ भूलनी जाते सूनी जाते वोले बाद कि बढ अभा दे नीद दा गई बोले हम तो बिना इच्छा को सुन रहें आके बैठ गए कुछ काम था नहीं है क्या करे हम तो खज गए सौमी जी आप अपने उस प्यारे के बारे में सुन रहे हैं जिसने आपको सब कुछ दिया है उसके बारे हम लोग बाहत करते हैं प्रसंग शुरू होता है कि प्रत्वी पर अत्याचार बहुत हो गया ता कई कहानी आपको मालूम होगी लेकिन उसके अंदर की बाद हम आपको उसकी तरफ ध्यान ले जाएंगे तो सारे देवता ब्रह्मा जी के पास गए ब्रह्मा जी ने प्रार्तना किया भगवान विश्ण ने कहा कि हम अवतार लेंगे देव की और वसुदेव जी किया सुना होगा यह तो बच्पन सही सुन रहे हां तो बोलिया हमको यह सब बाहर के देश में बताना पड़ता है हां वहां के हिंदू लोग पूछते है वह सुदाओ अब हमें बहुत ध्यान सुनना पड़ता है कौन से किसकी बात कर रहे है हम तो बात अच्छे उसमें बता रहे हैं उनको सब पता आपको सब पता है देखो देवताओं को कष्ट मिला देवता गए ब्रह्मा जी के पास ब्रह्मा जी गए बुलिए विश्णु जी के पास विश्णु जी ने आश्वासन दिया एक बात बोलें आप से हम सब को अवतार की जरूरत है बाहर का उतार छोड़ दीजिए, हमारे मन में कृष्णा उतार की आउशक्ता आपको अनुभव हुई की नहीं हुई, नहीं हुई है, कभी कभार शायद होते हो, जानते हैं न, अच्छा सुनिया, क्रोधा उतार तो होता ही है, एक बार किसी के गाड़ी के साथ जा रहे थे, नई गाड़ी थी, सब इंडिया में अच्छा होता है, किसी ने मारा एक ट्रक, भड़ी भीड में उन्होंने दर्वाजा खोला का, स्वामी जी, इनको निप्टा के आते हैं, प्रवचल कतिमी हुआ था, एकदम शान्द बैठे ह वे थे, और वो बाहर गए और ऐसा कुस्सा, भवे तन गई, लाल हो गया, हांक ये, हो कॉलर बगड़ा, ये, हो, सब को ड़ाटा, पुलिस को ड़ाटा, हमने का, वा, क्या उतार हो रहा है, आतार समझें हैं गुद्धी में ना, पूरा शरीर हमारी एक वृत्ती से व्याप हो जाय, वही हमारा उतार है, अपिक्षा का उतार हो तार हो रहा सरी क्रोधा उतार होता है, कभी दुख्षा उतार होता ये, हुलिम डिप्रेशन में, एक बाद इन दोर में actually didn't have a name, नहीं अए उनका, मने का सुनियो सामी झी हम मंदे को तीन से छे नहीं मिलते हम क्यों बोले उस समय डिप्रेशन का टाइम है बोले जब भी हमारी सच की बात है जब भी हमें दूखी होने का मन करता है हम कहते हैं मंडे को तीन से छे होंगा आप बोलो अपने मन में असुरक्षा का भाव आता है कि नहीं आता है अज़िवाब बलट पेशर चेक करवाते हैं हम हरे एक डॉक सब है बलट पेशर चेक करते हैं बलते हैं समय, रलेक्स श्ण। आपको नहीं लगता की नीचे वाला कहीं जयादा ना हो जाए जो डाइवीटिग होते हैं उनको लगता है एक फास्टिंग शूगर टेस्ट होता है आप से बता है उमर बढ़ने के बाद असुरक्षा बढ़ती है जब बच्चों की शादी होती है बच्चों से असुरक्षा बढ़ती है कि घटती है देखिया है सज बढ़ने है जब लड़की घर में रहे तब लगता है कि देखो इसकी शादी कम हो गई शादी हो गई तो माँ फोन करती सब ठीक है ना बेटे की शादी हो गई लगता है कही हमारी बेटा छिर न जाए इसने सास कभी भी पापलर नहीं हो पाई हिंदू समाज में अच्छा धन हो जाएं किसी के पास ज़्यादा सो रक्षा बढ़ेगी घर जाएगे आप दस बाड़ी गार्ण रख लीजे कुछ भी कर लो आपको बोले हमारी आशकता है कृष्णा उतार के और आपका मूड बाहर की नहीं जैसी वृत्ती रहती है वैसे हमारा हमें इस जगत मालूम पढ़ता है अगर अंदर से एक जो कृष्णा कार वृत्ती हो गई ये सुरक्षरा कार वृत्ती होती है कि हमारे पास कृष्ण है तो हमको और क्या चाहिए है प्रालाच जी के पास यही वृत्ती थी कबीर के पास यही वृत्ती थी सुर के पास यही वृत्ती थी उनके सब के मन में अंदर का उतार हुआ हुआ था उगाते हैं न कि मन लागो मेरो यार फकिरे में जो सुख मिला राम भजन में सो सुख नाही अमीरी में मन लागो मेरो यार फकिरे में उनके अंदर ये उतार हो चुका था अगर ये उतार होता है यही हमारे दैत का, यही काम का क्रोथ का, चिंता का हमारी यही नाश करता है अच्छा ध्यान देगे, सुनिएगा देवता लोग भगवान के पास गए आपको बता है जैसे कम शक्तिशाली देश को छो इनों को बड़े शक्तिशाली डे देश की चरवफ़ घरना हैं। कि एक छोटी बच्चे को जो चलनिन पाता इसको मां की चरवफ़ती के लिप ने हैं। एक शिष्छी को कूछ अटापता नहीं है उसकोlish पुरुक्त चरवफ़ती हैं। एक जीव, जो कि शक्ति शाली नहीं है, उसको कोई बडा शक्ति वाले की जरुवत नहीं है, एक दान एक प्रेंस कॉन्फरेंस वारी थी, एक प्रेंस वारी ने पूछा, स्वामी जीव, what do you think is the most important need of human being, please tell in one word, प्रेंस वाले की जरुवत नहीं है, एक दान एक प्रेंस कॉन् ऍहां, अगर एक वुम कोई बडा सबता शरी जाएक था जबाति रहां ग्संबल तॉफेकलॉत रहां लग्या विजाए एक सपन बादा की, एक षणियुट नहीं होगा है, उसकी य्दित गाफ्या होगी सबफरा सुन्हाओ, वीजा रहाल प्रिया था 요ाष, प्रोप्राँ better जक्ति शाली आपको बलाएं हम जीव के पास इतनी कम शक्ति हैं छोटी सी मात में मन्दुखी हो जाता है छोटी सी हभी हम गय कहां गय थे जोद्पुर गय थे थोड़ी से सर्दी बढ़ गई ऐसी चीएक शुरू हुई हमारा एक दो चीएक से तो कामी नी चलता हमारा क्या किसी से फोन से बात करें अलो स्वामी जा आपको सर्दी लग गई है क्या इस गोवा के बड़ा अच्छा लगा भाई कोई सर्दी नहीं कुछी नहीं चोटी सी बात से मन बिगड जाएगा एक गरबड इमेल आ गया मन आफिस गया और जो आपका जो सबर्डिनेट तो उसने विश नहीं किया उसने नहीं बोला गुड मोर्निंग सर पता नहीं क्या बोलते हैं आपके तरफ देखा बस आपको अच्छा लगेगा अच्छा लगेगा अच्छा लगेगा अच्छा लगेगा बताते हैं इसको इसकी रिपोर्ट बनाते हैं अनुल रिपोर्ट बच 80 to 100 वाला पता नी कौन सी ग्रेट का, क्या नंबर है, सबका एकी ग्रेट है, और पहले गर कोई फेल हो जाता था, उसमें लाल लंग लगाते हैं, याद है आपको, हमारे समय तो ऐसे ही था, तो पता नगा आया लड़का, रिपोर्ट कार्ड लेके, सब तरफ लाल लाल दिखा है चोटी सी बात, पर खुश हो जाया, चोटी सी भालें, नहीं हो जाया है, और कहीं गरना पड़े, वृध हाथ दा वस्ता आती हैं, यह डर लगता है, कहीं गरना पड़े, ऐसा वृध होना बोहत ही मुश्किल ह। पहुन को लास फान गिरा है। आप से हम बता रहे हैं ऐसा आप भूच सो भाग्यशानी अगर आप गिरे नहों और भगवान ने इसके लिए एक खास इस्थान बनाया है उसका नामे बादरू बहुत समल के जाना चाहिए अरे हम ही गिर पड़े आपकी बात ही छोड़िये हमने गरी अरसल हो रहा है शाहिए हम जो भी शक्ति हीन होता है उसकी आवशक्ता एक शक्ति शाली की होती है जी यू के पास हम भाग नहीं सकते बहुत देर तक खड़े रहो तो लगता है बैठ जाओ अब यह बैठे हो ना लगता है खड़े हो जाओ जैसे एयरपोर्ट एयर प्लेन लैंड करता है सब लोग खड़े होना चाहते है वो अनाउंस करते रहते प्लीज बी सीटेड प्ली सब्सक्राइग नहीं सकते है तुछे नहीं आज रात भर जाईए आज रात भर आप जागए कि यह दिन भर काम नी कर भायेगा आप घоротあれ पतानी कौन वाइरस बीक्टिरिया हस्में है हम लोग यहां वैठे तो हैं लेकिन पतानी किसका वाइरस बीक्टिया आ जाए है हाद वोली क्या हुआ वरे पास शक्ती है किस बात की बोलते हैं हम शक्ती आदमी बूल जाता है एक ब्रेन में एक नर्स में एक लाट हो जाए धुझाम से आद मी नीचे गड़ा हैं को लिए भूले झोड़ बोले ऊज्टोक हो गया है एखर पता हुआ पता है नहीं चला है मन कहाल यह है कि छोटीसी बात में प्रेमारी इच्छा होजाएं इस एदवर्टीज्मेंट आता ना यह हमारी कमजोरी को निकाल ले क्लिए छोटीसी बात मौतानी की अतना कुछ्सा गए गुष्सा हो गया पतनी पर हाँ उसने बुचा सुनिये हाँ बाहर जा रहे है क्या हाँ कहां मरने जा रहे है अच्छा वापस मत आईएगा पता रहे कि साथ भुष्सा आजाए आपको नहीं लगता हमें ऐसे की जरुवत है जो हमको बड़ी शक्ति दे के हमको खुश बना दे दुख क्या है शक्ति की कमी होने का अनभो इसे को दुख बोलते हैं और बोलते हैं आपको ऐसा लेगेगा इस इशू में इस खास मुद्धे पर हम अकेले हैं और बाकी मुद्धे पर बहुत लोग हैं लेकिन एक कुछ ऐसे मुद्धे हमारे जीवन में हैं जहां पर हमारा क होई नहीं हैं, हम अपने आपके बात भी कानबव करते हैं। जों हम ईश्वर का हवहन करते हैं, तो हमारे अंदर ऐसी शक्ति आती है, कि वेक्ति एक छोटे से बहुत बड़ा मालू भरता आपने आकू। हमारे पास अनन्त इच्छा शून शक्ति इश्वर के पास अनन्त शक्ति शून इच्छा एक दिन जीव इश्वर दोनों बैठे जीव ने कहा क्या भई इश्वर क्या करते हो इतनी शक्ति रह कि हमारे पास रहो इश्वर ने का देखो एक पैक्ट करते हैं अपनी इच्छा हम तो अपने इच्छा करो, अपनी इच्छा हमारी रखो, हमारी शक्ति तुम्हारी लिए हो जाएगी। आपसे बोलें, प्रार्तना एक बहुत बड़ा साधन है। अपनी छोटी सी शक्ति को बड़ी शक्ति बना सकते हैं। और ऐसा कोई नहीं होगा इस दुनिया में, एक नास्तिक भी नहीं होगा जो की प्रार्तना ओलिये नहीं किया हो। प्राम ड्रेवर के पास बास बाटे थे तक फूम बस नीचे जा रही है और पीछे मुड़के देखा तो लगा के पूरी खाए उस देगा सामी पतानी क्या होगी अबस ब्रेक फेलोगई क्या होगी क्या होगी अब रुकवाव कहा है यू रुकित य नहीं इन पाए इस लोप क्या क्या सब्ह Hungarian कि अथ mean और यद है पीछ और यह जान इठना लेकित कोई काम नहीं कर रही है हुपने कोई काम नहीं होंगा हमान जले साक्लिय सा शाब और सभ ने अपना समिन आया एसे ध्यान से अनुमान चली सवोलो लोग बोले ना हमारा मन भागता है कुई मन भाग बाग वन नहीं नहीं सबूले श्री गुरोश अरण नहीं बचालो बगवान यह समपुट था जह कपीस्ट लोग विअ घरामदू अदिलित बचालो बगवान अधीरे धीरे जैसे नीच आने लगी और पास आई उसकी ब्रेक काम करी आगे बढ़ाया उसने हम सब लोग बज गए ऐसा जीवन में बहुत बार हुआ है कि हम भगवान के पास गए और भगवान ने अपनी शक्ति हमको दिया एक ध्यान दे को सुनिएगा अगर शक्ति हमारी होती तो हमारे पास हर समय होती हम नहीं पास सुनने की शक्ति है ना हाद बोलिए एक दिन आएगी ये शक्ति हमारे पास नहीं रहेगी हम देख लेते हैं ना एक दिन ऐसा आता है हम ये ठीक से दिखाई नहीं पड़ता अगर वो शक्ति हमारे पास होती हमारी होती तो हमारे पास रहती प्रार्थना का मतलब है अपनी इच्छाओं को हम इश्वर की अनंत शक्ति के साथ जुरने का प्रयास कर रहे हैं गुर्दे हमारे बोलते थे प्रेयर इस अ ठ्ध्यूनर नहीं जरुवत है में इश्वर की और अगर ये हमारे पास है अगर आप इश्वर को बुला लेते हैं मन में आपके अंदर ऐसा विश्वास रहेगा जब स्वामी विवेकानन अमेरिका गह है उनका पासपोर्ट हो गया सब कुछ कोई पेपर है नहीं था पता नहीं क्या हुआ तो किसीन का हो, you have lost everything he said, no I have lost nothing he said, why? because I am with God जिस समय अन्भो आपका द्रण होगा कि हमारे साथ वो इश्वर है आपको ये अन्भो नहीं होगा कि हम अकेले हैं और हमारा क्या हो सकता है आपको बोलेंग बात life doesn't run by talent and qualification happiness you won't get you can get clapping, you can get honor but the joy you will get only when this faith is in my heart that I am not alone in this world and if this faith is absent in your heart whatever you do how much you may be qualified how much you may be progressive you will never feel quiet and you will never feel peaceful in your heart हम कनेक कैसे करें कोई धर्म नहीं है जो की प्रार्थना नहीं करता हो कोई नास्तिक नहीं है जिसने भगवान के सामने कभी निकभी कुछ नहीं कुछ नहीं बोला होगा हम शक्तिहीन है हमारे पास क्या शक्ति है एक सबजिक भी हमको पुरी तरह नहीं पता होता physics का Nobel Prize विनर शायद वो जौलजी में मुर्क हो आद वोलिया शायद कोई बहुत बढ़िया इंगलिश वाला हो, प्रोफिसर हो लेकिन रश्यन में एकदम जीरो बाई जीरो टोट्री वो फुलिश हो हमें बहुत अच्छी हमारी संस्क्रेट हो, बहुत अच्छी हिंदी हो शायद हम परश्यन में बिल्कुल जीरो हो आप एक सब्जिक भी पूरी तरह मास्टर नहीं कर सकते हम किस बात का गरू करते हैं आपको नहीं लगता कि अगर हमारे साथ इश्वर होता, हमें ये शक्ती के नभूती होती, कुछ गरबर नहीं होगा ये हमारी आउशक्ता है और प्रार्तना, प्रार्तना ऐसे नहीं कि मरे मरे मन से, बिना विश्वास के नहीं, प्रार्तना में हम मानते हैं कि भगवान तुम हो, भगवान तुम्हारे पास सारी शक्ती है और तुम्हारी शक्ती हमारे लिए भी है अगर हम तुमको अप्रोच करते हैं अगर हम तुम्हारे पास जाते हैं तो तुम्हारी शक्ती हमारे पास बोलिए आएगी अगर ये शक्ती नहीं होती इस देश में संत नहीं होते तपोन जी महराज नहीं होते हैं हाँ पे जानते हैं उनके पास एक पैसा नहीं पकेट में वो दो तीन बार मांसरोबर कैलाश श्यात्रा जा रहा है कुछ नहीं था कि एक बार कैलाश श्यात्रा में जा रहे ते किसी डाकू ने पकड़ा उनको कह सब निकाल के दे दो कामर्स कुछ है ही नहीं कहा तुम खाओ पीयोगे क्या कहा जो मिलेगा खा लेंगे कहा आगे कुछ नहीं मिलेगा आओ तुमको हम खाना देते हैं आप को भोलें संतों की प् करिए साधना करिए मंदिर जाए तीर जाए हम यह नहीं पूछेंगे आप से कि आप कितने बार कहां गए आप कितनी माला करते हम यह आप से प्रश्च नहीं करेंगे हम आप से प्रश्च यह करते हैं आपके अंदर इश्वर कितना मालूम पढ़ता है और इतना करने के बाद इश्वार मालूम पड़ता है तभी इसका बड़ा फल है हां तो बोलिया हां जी हां जी हां जी हां जी हां बहुत छोटी-छोटी इमर में और भी भगवान ने कहा कि हम तुम्हारी पास आएंगे कि को एक बार हम अबुदा भी आ रहे थे तो हां एक सिक्योटी चेक आए खोने लगा समका एक बड़ा सा बढ़ान था लंबा चड़ा वो लोगों का सारा कपड़ा ये जो बैक था उसको भाड़े ये फेके ये फेके ये फेके हमारे बैक के अंदर सुन्दर कांड ये वो देए हम भी लाइन में खड़े थे हम गो इसको ठीक कर वही है बड़ा जबर्दस लंबा चोड़ा आदमी है तुम तो बहुत ही बड़े हो हमारा टर्ण आया हमने उसकी आख में आख में लाग देखा हमने का प्लीज चेंक अंते किया किया उसने बने टोपी उतर दी का I will not you are man of God सालाम आलेकुम आप देखिए का नहीं हम चुएंगे मी नहीं आपके बैक को आगे बढ़िए जीवन में बहुत से अन्भों ऐसे होंगे जब आपको लगेगा कि आप बहुत अच्छे हो गए बहुत आपके अंदर बल है और इसके कारण था आपने उस समय बुलिए बगव को याद किया हम तो फुड़ी देर के लियाद करके इतने बल चाली हो जाते हैं उनकी मात छोड़ी है जो दिन रात याद करते हैं उनका बल कितना होगा जो शुद्ध मन से याद करते हैं उनका बल कितना होगा जो भगवान को अपना मान के याद करते हैं उनका बल कितना हो नहीं होगा पर देवता गए उन्होंने बोला और भगवान अवतार के लिए बोले हम आएंगे चलिए जल्दी से कृष्णा अवतार करवाते हैं इनकी लीला इतनी धिर सारी उसमें बीटता जा रहा है बोले आमने कब आपको रोगा और फिर भगवान अभी आतार रुकिये एसा प्रसंगाता है कि देवकी की बात आई आप सब कहानी जानते हैं उग्रसेन थे उग्रसेन के पुत्र का नाम था कंस हां कंस जो है उनकी चचेरी बहन थी देवकी विवा हुआ उनका बच्पन वड़ी अच्छे लगती थी सब कहा नहीं और वह कहा कि हम रत चलाएंगे ऑर आकाश्वानी होई सुनात निजैसी आकाश्वानी हुई कंस ने अपना तलवार उठाया और कहाम मारेंगे उनको रोका किसने वसुदेव जी ने बहुत अच्छा प्रसंग है वसुदेव जी ने बहुत समझाया कंस लेकिन कस्फि त्यार नहीं हुआ, कहां नहीं हमारे और फिर वसुदेव जी ने बोला कि हम अपने सारे पुत्र तुमको आठ्वें पुद्र से समस्या है ना, आकाश पनी तुमको आठ्वें क्यों ही है तुम आठ्वें पुत्र तुमको दे देंगे आत्वानी सारी पुद्र दे देंगे अन्यानती क्या लिखा है भागवत में सारवित वसुदेव जी की वानी पे कंज को बहुत विश्वास्ता आदमी वही है जो उसकी वानी है a person is what his tongue is किसी व्यक्ति की सफलता यही है कि वो विश्वस नहीं हो पाया कि नहीं हो पाया जो हम किसी के साथ बैठते हैं जान दे के सुनियेगा हम उसका चेहरा नहीं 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 करते हैं जानते हम क्या नहीं नहीं करते हैं उसका हमारे उपर कितना विश्वास है आप और हम यहां बैठे हो हैं हैसी हमरी अपेक्षा है हम ये सोच के खुश है कि आप विश्वास के साथ सुन रहे हैं और आप ये सोच के खुश है कि स्वामी जे जो भी हो विश्वास के साथ बोल ले हैं अगर हमको लग जाए कि आप विश्वास के साथ नहीं बेटे हैं तो हम बोलनी पाएंगे आगे और आपको यह लग जाए कि हमारा विश्वास नहीं है तो आप सुननी पाएंगे वसुदेव जी पे बहुत विश्वास था किसका कंस का और फिर जब पहरा पच्चा पैदा हो उसका नाम था किर्तिमान बड़े दुखी मन के साथ बसुदेव जी गए किस के पास अहां देवकी के पास और हांत ऐसे किया और देवकी ने बिना कुछ बोले रोते हुए हाथ में उनके पुत्र दिया क्यों? क्योंकि उनको ऐसा लिखा है वचन तोड़ने का ज़्यादा दुख होता पुत्र के बढ़नी के अपेक्षा लिखो भगवान के माबाप बनना भी बड़ा मुश्किल है देवकी का चरित्र तो ऐसा मौन समरपण है जब कंस ने बाल पकड़ा तब ही उचीतकार उसकी नहीं हुए जब वस्वदेव जी ने यह बोला कि हम अपने पुत्र दे देंगे उसने यह नहीं कहा सुनो आपको पता नहीं शादी में एक जब क्या बोलते उसको फेरा होता है तो उसमें कंडिशन होती है कि आज से हम और आप जो भी करेंगे साथ साथ राए लेके करेंगे यह नहीं बोला उसने और जब मांगा उस बेटे को उसने यह नहीं बोला कि हम नहीं देंगे शाएद इसलिए भागवान आते है लाइफ में जानते हैं कि आप बहुत जरूरत होता है बहुत सेहना पड़ता है ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जिसको किसी ने किसी को सेहना नहीं पड़ता होगा दूसरे की बात सेहनी पड़ती है दूसरे की दुख सेहना पड़ता है कुछ चीच खो जाती उसको सेहनी पड़ती है कभी-कभी कोई हमारा प्रिय होता है वो हम पे शंका करता है बेकार में, उसको सहना पड़ता है, किसी का वियोग सहना पड़ता है, कभी गरीबी सहनी पड़ती है, कभी अपमान सहना पड़ता है, बोले हम नहीं सहेंगे, क्या करोगे आप, बोले हम भी इंट का जवाब पत्थर से देंगे, वो पत्थर का आप क्यू पर है जानते है सहना कब मीठा हो जाता है बोल दें कि छोड़ दें बोली बोली आपका कामी क्या है सहना मीठा तब होता है जम आपको लगता है आखरी में यह सब यह सब अच्छा हो जाएगा एक दुकांदार होता है ना उसके साने hundred customer आधा है को का क्या साब last time में आपकहां से सामान लेका ढब क्या से यह कोई तरीका आपको देनेगा अगर अच्छा दुकांदार है तो लड़ेगा हो इनी बोलेगा अब अमना जाएए उसको पता है कि इस्ते इंको बहुत मिलता है उग कहेंगा सॉरी सर, सॉरी सर गुरू के साथ रहतो उनकी बात सहना पड़ता है तो शिशे के साथ उनको भी सहना पड़ते हैं एक से एक शिशे होते हैं तो बड़े उपदर भी टाइम पे उते हैं आप से क्या क्या अनुबा बताएं हैं एक बार निदार में थे हम भाहर निकले प्रोचन के तो उम पादुका पहनते थे यह इस को चोड़ते हैं पादुका चोड़ कोई प्रइय कर ले गए हम में आपदुका पहन संगे कोले कोसी आपना इसले लिए तो प्रगश ना करें इसकी लिए नकरें adds कि लोग आ कर कज़ा हैं यह पादुका चुरी हो ना चार दिन बाद कोई प्रगट वा बड़ा प्री हादमी हम के क्या हुआ वह बोले सुनिये आप अपादुका धुड़ रहे हैं क्या हम के हा तो बले उस दिन उठा ले गए थे ते यह क्यों बोले पुजा करनी थे उंको हम के हम नंगे पर वहा है तुम पुजा कर रहे हो बेकू ऐसे ऐसे शिष्ष्भगवान अब बोलना बोलने बड़ा हमारा समर्पन है हम समर्पन है समर्पन है भई भई बंबोल के लोग क्या करना है दूसरा कुछ रखे जाते तुम हम वहां चपलू काटे गंकडी में से जा रहें बिना कुछ पहने अब भोला ही नहीं हम एक बड़ा अच्छा सुधार देने बड़े बड़े उधारान हमारे पास है सब को सेना पड़ता है कुरोद समस्या का समधान नहीं होता है I am very hurt Swamiji जानते हैं लाइफ में कुशन क्या है इश्वास कुशन होना चाहिए ठीक हो जाएगा हो जाएगा हा अ कब होगा होगा थो होगा लें ये लेकिन ये अच्छा ही है और अजब हांकार भूत होता है साण ही जाता है और हम सो छोड़े हम यह और आपको कतानी कि a लोगों निसाह हो किसी एक व्यक्ति की थोड़ी स्यादत गरबड़ती इसको कई लोग उसकी उसादत को सहना पड़ता है। मसुद्योजी और देवकी में सहीनी के बाद चम्तादी है। नारजी आये पेर। उसने का नहीं नहीं आठवे बच्चे की जरुवत थे हमको। किसने बोला? कंस ने? जाओज़े जोड़ दिया, देवकी बड़ी खुष्ष्ट वासुद्योजी इनका खुष्ष्मातो इसका दिमाग बलड़ जाता है इसका प्रीति जता तिर नाइए इसकी प्रीति पता निंग कब बदल जाए नारजी ने का एक सर्कल बनाया नारजी न जाओगा ने गोला सा हुष्ट उसमें आठ पॉइंट बनाया एस यह जब एसका कांस बताओ पहला कॉन सा यह कांस की मैथमेटिक स्वीग थितोड़ा इस ने है इस भी पहला कॉन सा है का कुई बहला सकता है कोई आटार एटा यह तक बताओगा एपका यह उड़ा इवका अब इन्हों ने एक एक बच्चे को मार डाला, छे बच्चे देवकी को मारे गए, आप सोच रहे हैं, मा का क्या हाल होगा? अब पूरी भागवत आप पढ़िए, कहीं भी देवकी का यह दर्द आपको नहीं मिलेगा, वो किसी से बोल लगी हो कि छेचे बच्चे हमारे क्यों मारे गए, कभी-कभी हमारे साथ कुछ होता है ना, हमारे बाने प्रश्न आता है, हमारे साथ यह क्यों गटा, एक बारम किस है, डाट खिला रही है हम भोजन करने आए हैं, परले जरा कुछ खिलाओ पिलाओ फिर एनरजी आएगए, क्यों कवत्तर क्यों नहीं दिया जा सकता, हमने का एक कागज ले आओ, क्या है तुमारे पास, माता-पिता है, हमने का क्यों है आपके माता-पिता, इस अब सूप ल हमने के बाद बोला, हमारी इनरजी वापस आगे थे, हमने का क्यों आपके पैसा है, बोले बहुत पैसा है, हमने का क्यों पैसा आपके पास है, बोले हमने कितनी गाड़ी, बोले पांच, हमने क्यों पांच गाड़ी आपके बास है, जितनी चीजे थी उनका हमने शान्त हो, आपनी जो चीज आपके पास नहीं है, उसको मीठा बनाना पड़ता है, स्वाम ये खंडानें जी बोलते थे, बोले भाई, मुरब्बा आओले का तो सब लोग खा लेते हैं, मुरब्बा, क्या बोलते हैं भाई उसको, बोले एक करेले का मुरब्बा बनाना सीखो जरा साथ। हम एक बार गवाटी गए वहाँ बास का मुरब्बा था, यह बास होता है, बैम्बू, स्टिक, उसको काटको उसका मुरब्बा, बड़ा मीठा, बड़ा स्वादिष्ट। आपके जीवन का जो भी करेला हो, जो भी घटना हो, फड़ा उसको मीठा बना लीजे, जानते ही क् एश्वर को लाना पड़ेगा, बसुदेव जी और देवकी जी के मन में एक बात बहुत पक्की थी, यह सब घटना के पीछे, जरूर कुछ ना कुछ बड़ा बड़ी उजना है, इनिवे, सात्मा जब गर हुआ, तो भगवान ने अपनी माया से बोला, यह हमारे शेश है, अनन्त रूप है, शेश भगवान, इसको तुम रूहनी की गर में संकर्शित कर दो, इसलों का नाम संकर्शन पर गया, तो ट्रांस्प्लान की टेक्निक तब भी हो थी, हाई टेक्नॉलिजी थी उस समें, बस उस समें मंत्र था, अब यंत्र है, उसके बद आठवा उतार इन का, भगवान कृष्ण का उने वाला था, एक दिन कंस आया देखने के लिए, बलाई तो बहुत ही अच्छी देव की बड़ी चमक रही थी, देखो कंस जो देव की है, वो है शुद्ध बुद्धी, सुक्ष्ण बुद्धी और कंस है शुद्ध मरे, बस वो देव जी है शौर्ट में बोले हम जिसके मन में ईश्वर को लेगें, बहुत विश्वास हो, ईश्वर है, ईश्वर सब जानता है, ईश्वर शक्तिशाली है और आकरी बात ईश्वर हमारी रारतना को सुनता है, हम आपसे एक प्रश्ण करते हैं, ईश्वर आपके लिए आपको मालूम पढ़ता है कि नहीं मालूम है, हमारी लिए जैसे कोई बहुत पैसे वाला हो, बहुत कोई अमीर हो, उसको हम देखते तो हैं कि बड़े अमीर हैं, लेकिन इनकी अमीर हमारी लिए नहीं हैं कि मेरी, ईश्वर के शक्ति महुत हैं, लेकिन हमारी लिए हैं कि नहीं हो, जितनी लिजादा यहन भूथ यह होती है उतना वारा मन्षुद्ध होता है भी नविश्वास के आप किसी के घर नहीं जाएंगे मृगवान आपके पास कैसे जाये अब यह तो हमारे अंदर जिब विश्वास होता है यह बहूत बड़ी कीमत है दिखो विश्वास की बिना तो हम साथ रही नी सकते हैं जब विवहा करता है झाल दे नि बहुत विश्वास के साथ करता है कि जिंदगी भर हम लोग सखी रहें आक दुसरे से हलांकि विश्वास बड़ा-गर-बड़ सा है बोले ये जो हमारी ये लड़की है ये हमको सुक देगी और लड़की वे लगता है ये लड़का हमको बहुत सुक देगा ये परी की तरह हमें लड़की मिली है परी अच्छा हाँ जब हम आएंगे ओफिस से स्वामी जी तो ट्रे रहेंगे उस ट्रे में चाय के प्याले रहेंगे काफी रहेंगे और कुप सजदश के हमारा स्वागत करेगे ओपरी नहीं पूरी निकलती है कभी कभार ऐसा होई नहीं आप इश्वर में जब आप इश्वास करते हैं कैसे पता हम इसका एक बहुत ही बहुत जबात पिदाप तम शन्शेम बूलेंगे क्योंकि वहां को करम फल देता है इसलिए हमारे सारे कर्मों को जानने वाला होना चाहिए वहां कैसे पता करम फल देता है यॉनकि परिस्थिति आप की हिसाब से नहीं आती what is fruit of action? situation is the fruit of action आप अपने माता पदा को अर्डर नहीं करते आप भाइ बहन को ऑर्डर नहीं करते आप अपने ओफिस को ऑर्डर नहीं करते आप अपलाई कहीं किये ते जज़सर्वीस कहीं मिली आपके पास चीज आती है यप उसके पास जाते हैं पैसे आपके पास आदा है कि आप पैसे के पास जाते हैं अगर पैसे के पास जाते होते तो पता नहीं कितना ले आते पैसा हमारे पास आया बेटा बेटी हमारे पास आये नौकरी हमारे पास आई भाही बेहन हमारे पास आये और सुनिये, आप घर को नहीं डूड़ते हैं, घर आपको डूड़ लेता है, तो लोग घर डूड़ते होंगे न, उनको लगता हैं घर डूड़ रहे हैं, समय से घर आपको डूड़ लेकर बुला लेगा, जिस घर में आपने सोचा नहीं था, उस घर में बैठियेगा, घर आ आउडियन्स के पास जाते हैं कि आउडियन्स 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 आउडियन हां तो बोलिए exercise करने से बिमारी कम नहीं हो जाती और मोटा होने से बिमारी ज़्यादा नहीं हो जाती हमने बहुत मोटे मोटे all-rounder लोंकुल देखा है एक जन्य भंबे में हैं बहुत ही मोटे दगड़े तो एक दिन भणियां आराम से खा भी रहते हमारे सम ने गी तेल मिठा काराम से चला था अंका मोटे होते चले आ रहते हैं तो हमने उनसे हिंट दिया हमने को सुनिए आफकी उमर क्या है का 60 के आसपास है हमने का सब ठीक है ना चस्वामज आफिछ आफ सोच रहा है कोई बिमारी है कोई बिमारी नहीं है हम एर फोर्स में है हमारा रेगलर चेक अप होता है बिमारी आपके पास आती है और कुछ भी कर लीजे बिमारी आईगी आना तो आईगी प्रमोशन आपके पास कब आएगा कहां आप जाएंगे नहीं पता यह सब क्या है आपके अलग-अलग कर्म भल हैं अगर यह कर्म भल हैं इसको जानने वाला कोई इश्वर होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए इसके मतलब इश्वर सरवग होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए सब जानता है अरे आज कल किसका फोन आएगा पता नहीं आपको समाचार क्या मिलेगा पता नहीं बिमारी थंडी लगेगे नहीं पता नहीं अगर नहीं आप यह मानते हैं कि हमारे पास अलग अलग कर्म फलाते हैं कर्म फल देने वाले को हमारे सारे कर्म को अच्छे से यह पोलिए जानने वाला होना चाहिए हम तो बोलिया इसले इश्वर को सरवग्ड होना चाहिए और सुनिए अगर सरवग्ड है हम जान तोलें किसके यह फल है और फल जाना बहुती मुश्किल एक फल के लिए कितनी सिटिंग होती है किसी नम से बोला जोतुर में कभी-कभी फास्ट्राइक में गलत जज्ज्मिन भी हो जाता है एक को हम डिसाइड नहीं करपाती कि इसका फूट इटने विटने को लाएंगे ये करेंगे वो करेंगे आपने दान दिया हाँ कहा दान दिया दिल्ली में दान का फल अलग है कुम मेले का दान का फल अलग है बोलें आप से किसी को भोजन करवाया है हाँ भूखा था उसका करवाने का फल अलग है और भूखा नहीं था उसका करवाने का फल अलग है वही भोजन जो हमारे सारे कर्म को जानता हो उसको यही बताए कि सारे कर्म का फल क्या है इसको कौन बिमारी दिया जाए इसको कौन सुक दिया जाए आखरी मिर्तियों हो गई का यम्राज में बोलाए बाई चितरगुप जी इसको कौन बिमारी दिया जाए इसको कौन सुक दिया जाए हाँ इतने बार हम सव बार किया है और क्या किया है मादबदे कि सेवा किया है बोले हाँ चार बार हाँ तबाया है बस बस चार बर हाँ और बताओ बोले एक उम्मेला गया गया कभी कोई कुम में कभी इसना नहीं किया और बताओ किसी को दान वान दिया है बोले दान तो नहीं है काई काम कुर एक दिश के शरीर दो उसमें सब बीमारी रखो थोड़ा सा शुरू से बच्पन से हाई बीप रखो इसका ऐसा रखो कोलेस्ट्राल बहुत ही हाई रहा है हर समय और सुनो हाँ अधर दालो थोला क्यों खिलाया तो है नित उसको खुद नहीं खाना चाहिए है है क्या थे लगया मेर本वलिस भाहतों घूर है रहाँ किस वाखनी था थे हैं सब्सक्राणा को टुड पार्त हो उड़ाया है वेवाः है यह उछस खुग पैसा और पाटू कर द पारते हैं सब्सक्राशना दॉट रहा दॉर क्या विश्नी चुट बहुत सब्सक्राशना के तीके रखो जगड़ा करवात वड़ा सा ऐसा कुई जीव ला तो जगड़ा करें चोटी जटी बात में जालो नेक्स्ट उस इश्वर को ये भी पता है कि कौन सा जीव इसके लिए फिट है उले दूसरे को ले आओ उले इसने क्या किया बिले सुबह रात ये माता बिता को रोच चाय दे दूद दे पानी दे बड़ा करीब था अच्छा हाँ एर दबाया कितने बार दो लाग पच्छिस एजार चाह अच्छिस एजार पांच बार वाँ बाँ बाँ यही इसके मादवत सबते है और क्या किया है उले से यह इसके मादवत सब्सक्ता हर पुर्णेवा में करवा जाए उले काम करो सबसे सुंदर पत्नी दो जो बहुत अच्छी पत्नी लेगा कहीं से डोड़के कोई जीव ले सबसे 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 स केसो कही नजाय का कही ये देखी तरचना विचित्र अती सोच नहीं मन रही है वेने पत्र काम भगवान बोलते हैं तुल सिदार जी आश्चर नहीं होता है और इस जनमें भी कोई लगते हैं लोग गरबड़ कर रहे हैं आपको बताएं गरबड़ करने बहुत दिन तक कुछ क कहीं नहीं घर में प्रॉब्लम हो जाएंगा इश्वर है इश्वर सर्वशक्तिशाली है वो कुछ भी परिस्तिती बना सकता है हाद बोलिया अब क्या होगा इस इश्वर के साथ अब कि दो बात हो गई तीसरी बात इमत बोड़ें वो हमारी सुनेगा कि नहीं सुनेगा हम उससे संबंद बना सकते हैं कि नहीं बना सकते हैं भाई सबसे संबंद बना सकता कोई आदमी है और आप बोले कि हम तुमसे संबंद बनाएंगे संबंद बनाएंगे कोई हम इश्वर से संबंद बना सकते हैं कि नहीं अगर आपको ये निश्चे हो जाएं कि इश्वर से सं को मेरा बोलते हैं, आप बोलोंगे कि क्रिश्न तुम मेरा, अगर संबंदी कोई है, तो उसको हमारे दुख से दुख होगा कि नहीं होगा अगर माँ है वो बेटा है बेटे को दुख, बेटे के दुख से माँ को दुख होगा बेटे के सुख से माँ को सुक होगा ठीक है अगर आपका संबंध हमारे साथ है मान लिजे है निये साथ है मानने में क्या है आपको लग जाए स्वामजी को बहुती दर्द है सर में आप चुप नहीं बैठ सकते बैठ पाएंगा चुप अगर जिसका ईश्वर के साथ संबंध होगा और उस जीव को कष्ट होगा ईश्वर भी बोलिए चुप नहीं बैठ रहेगा जो चुप नहीं बैठने वाला ईश्वर है यह यह अधार है जो आपके लिए खास है इसी ने बोला सुनिये यह कंश को मारनी के लिए बहगवान क्यों आये अठन को मारनी के लिए नहीं आये हो तु रिमोट कन्ठोल से मार देते हैं दिवकी और यसुदा जी क्या होताँ उन्होंने तो यह सोचा इख हम किसी बहगवान को हमारे आपने गोद में घृलाएंघे आप सोचिएगा जब भगवान का प्रादूर भाव हुआ देवकी जी और वसुदेव दोनों को चदर भूज रूप में भगवान दिखे और आपने सुना होगा जंजीर खुल गई ये सब वो चले गया जब भगवान आए और सब बेड़ नख खुले तो क्या फायदा? सब कष्टो और जितने हमारे विगने दूर हो जाते हैं वसुदेव जी ने उनको उठाया सूप में किस में सूप में उठाया था नहीं नहीं सूप था वो तोकरी अलग है सूप अलग है इंक्लिष अलग हमारे तो के सूप थे नहीं है यह जो सूप होता है एक है दो चीज़े living कि युह लोती है उइका नाही लिए होती है उठाधा दालते हैं आप ड़ते कि ठालते हैं लोती कि लिए पाकी लिए डृटन नीचे दाल देता है उざम जब होता है प्रेस्ट छुवड़ वंगार पैढ़ मगांकर और प्रृहष हो धीन लिए उच्छा भाहर प тепग तया और कहां गया है? गोखुल चले गए, रात रात चले गए, अंधिराप, लिखो, लिखो कितना कष्ट फिर देवकी को, अब अपने आपको देवकी तेगार रखियेगा, यह न हमको तो आराम चाहिए, कुछ नहीं चाहिए, तो कुछ नहीं होगा, बोले हमारा जब बहुत ही अच्छा होता है अच्छा इसलिए होता है कि आपने जब कर शुरू में जो कष्ट हो रहा था है उसको सेहन कर लिया हर बड़ी चीज यहां सेहने से छिपी होई है अब वो पहुंच गए एश्वदा जी के पास हम आपको रहस्य की बाद इसमें बोले है अधिको भगवान जो है ना सोते हुए के पास जा रहा है पहली मान तो भगवान आता है हां बोलता है हां इतना शक्तिशालिक हमारी लिए है वो हां आश्चर होता है न थोड़ा से मेरा भगवान है हमारी लिए बोलेगा वो हां देखो वरिंदावन में राधा रमण जी का मंदिर है शायद आपने सुना हो नहीं सुना आपने कम लोग बोलने है अब आप से बता दे छे साथ दिन के बाद आप मेंसे कई लोग वरिंदावन जाईएगा और हम तो आपको रोजी यहां लेचलेंगे उनके पास ये शाली गराम दे शाली गराम तो एक राणी साहिब आए उनोंने का भगवान के जित्ते वरिंदावन के भगवान है सब के लिए वस्तर बनवाते हैं हम शायद वरिंदावन जन्माश्ट मी थी क्या ना इनके पास पास आई को सामी जी के पास बोले भगवान की नाप दीजेगा बोले हाँ गहिं लिजे कहीं क्या है वह भले शाली गराम में खुडी नबस तर चड़ा जाता शाली गराम में शाली गराम के पर तुलसी जी रकी जाती हैं बस ये विचारे ले तो आया एसे और जो टपा कृष्ण की मूर्ती बन गय जिनको राधारमन बोलते हैं और अभी भी लोग बोलते हैं जब इनका इस्नान उता है पीछे वो शालिगराम का इचिन्नापूरा अब जब भगवान को प्रसाद चड़ाते हैं आप यो सोचते हैं भगवान खा रहा है नहीं सोचते हैं जो होतल् वागरितों इतना परेत ट्रे लेकर रख के चलाजाता है। अमा जो एक रोटी बुनाएंगे, और लेलो, अच्छी नहीं लगी है क्या, सब्जी के साथ मिलागी खाओ, अरे तुम खा नहीं रहे और ठीक से, जो लो हम तुमको बताते हैं, चलो हम तोड़, बहुत गरम है, आप जो भगवान के सामने भोग लगाते हैं, आपके मन में य यह वह भोग अच्छा लग रहा है, वो खाता है, जब आप अगर बत्ती लगाते हैं, तो आपको लगता है कि वो सूम भिरा है, एक घंटा करन करके भगते, शिव जी के बड़े भग, विष्णु जी का नाम सुने ना तो ऐसे ऐसे कर देते थे, पूरा घंटा बज जाये, अगर बत्ती लगाया, और बगल में विष्णु जी ता इधर शिव जी, अब वो अगर बत्ती का दुआ बार बार ऐसे जाए, भड़े परशान, आँख बंद करके ऐसे ऐसे किये कई बार, आकरी में रूई निकाला जो जिससे बत्ती बनाते थे, रूई निकाल के शिव ज नाक में दिया अगरे विष्णु जी का नाक में खोष दिया, ऐसे ऐसे, आपको पता है, विष्णु जी प्रगट हो गए शियु जी उजे साथ, रहा तुम नगा तो कि हम सुंगते भी है, लोग कहते हैं भगवान, खाते नहीं, क्या है? साग जैसे विदुर की खिलाते चलो, अपनी मुक्ती का मार्ग बनाते चलो लोग कहते हैं भगवान आते नहीं, द्रौपदी की तर तुम बुलाते नहीं दीरगज की तर तुम बुलाते चलो, अपनी मुक्ती का मार्ग बनाते चलो आपने बुलाया भगवान को? कि आपने अपना माना कि अपना मान तो याद आती है देखो हमको तो हम बोलते ना बगवान को याद करो याद करो हम याद करो हम यह नहीं बोलते बेटे को याद किया करो उसकी याद आती है उनको उन्हें आज बेटे की बहुत याद आ रही है क्यों अरे आज उसका बर्डे बड़े आज, हाँ, 26 जनवरी कोई पेदा हुआ था हो, फोन उसको लगाय थी, फिर लगाया है, थर्ड टाइम दिन में लगा रहे हैं, गुडडू, हाँ बेटा, केक अकेले हो क्या, हाँ, केक खुदी ले आना, काट के खुदी खाले ना, चलो इसकाइब में हम लोग केक काते हैं, हाँ, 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 स्काइब चालो हो गया नोनों तरह उससे, लोग इन, लोग आउट हो गया, इधर भी केक, दर भी केक, इसकाइब जगा वायरी काट दिया उन्होंने, लोग, कम्पूरा, चला गया, लैप्टाप, योग, कम्पूटर, आपको याद करना नहीं पड़ता, आपको याद आती है, आपको भगवान की याद आती है, या आप भगवान की याद करते हैं, आप सोची, हम नहीं आप से बोलने हैं, जिस दिन आपको याद आएगी न, उस दिन आप जानिएगा कि आपकी ममता हो गई, जिस दिन आपको ये प्रशन तहीं करेगा, कि वह हमसे खुश है कि नहीं है, जिस दिन आप उनसे बात करिएगा, आप उससे प्रेम होता है, आप उससे बिना बात के रहनी बाते हैं, इसा हो सकता है, कोई प्रियतम हो, और अपनी प्रियतमा से कभी बाती न करता हो, यही बोले हमाना प्रेम भाते तुमसे, और उसको दिन में दस बार फोन लगाना है, आप भगवान से बात करते हैं, आप ज प्रश्न करते हैं, अगर यह प्रश्न नहीं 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 करते हैं, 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 यह प्रश्न नहीं करत 20 साल मादी के कैसे हो खुश तो ठीक तो एसम आप भगवान से पूछे का जाएक है भगवान कैसे हो आपको पता है यह सरवक्या、 सरशक्ति शालिश्वर मेरा वन्दा है को आता है वास्ता है भगवान कृष्ण तो रोते भी है नाचते भी है अपनी मा के पीछे जाके दोनों हाथ ऐसे गले में उनके डाल के कहते हैं मा और यहां मा वो सिल अलुडा जो होता न वो पीछ रही का करिया उनके लंबे लंबे बाल, रिशी मुनी उनके दर्शन के सपने भी किसी को को दर्शनखा जाए रिप्त हो जाता है और यह धोड़ा मा उनके गाल से गाल लगा मैं पेठा रुक जाओ ना थोड़ा भूत काम तो को करने परोक कर नहीं आपॉले नहीं माह हमारे साथ मेटू उनकी जिद्द हो गई आपको बता है भगवान बहुत प्यार कर सकता है बात करता है सुदामा जी जब आए भगवान गले मिले सुदामा जी को पकड़ के अपने पास र्यायराज में और उनके पैर के पास बैट गये कहा रुकमनी रुकमनी जल्दी से परात लाओ उनका पधा परक्षालन करना है कहा सुदामा इतने काटे पूरा पैर काटे से बरा हुआ था तुम चलते समय काटा हटाती नहीं क्या तुम चलते रहते हो तेखो खून आ रहा है तुमारे अपने सर को उनके पैर पे लगा है पराथ आग्या वगल में लिखा है हाथ पराथ को छुए और नहीं नैनन्ते पगधोए इतने अश्व निकले कि सारे और अपने दाज से डोंगरी जी मराज बोलते थे कि दाज से काटा उन्होंने निकालना शुरू किया ऐसा भगवान आपको मिलेगा किसी को आउतार बोलते है आपके पास वो भगवान आना चाहता है जो चाहता है कि आप उसको मेरा मान ले वो आपको मेरा बोलना चाहता है आपको अपना बोलना चाहता है आपके साथ हसना चाहता है आपके साथ खेलना चाहता है आपको चिड़ाना चाहता है आपको रूलाना चाहता है आपको अपना बनाना चाहता है और हम लोग अपने जीवन में अपने काम में अपने परिवार में अपने जूठे से अभी मानने हाँ अपने चारो तरफ की जिन्दिगी में इतने फसे रहते हैं ऐसे भगवान को हम लगातार निगलेट करते रहते हैं उसका तिर्षकार करते रहते हैं वो भगवान फिर भी ऐसे खड़ा रहता है कारे कि शायद कभी हमारे पास आएगा हमारे पास आप छोड़ देंगे सभाग्वान को कताताना वो तो हमको खीच रहा है वो परिस्तिति नहीं देता वो येई बताता है सारी परिस्थिति सुनो इन से मत लगो तो हमारे हो जाून सुनो, सुनो, सुनो अए सुनो तो क्या। lux अधर मत आडो हमारे पास आजाना, सुनो, तुम उनके साथ चार गंटे बैठे, आज तुमने पिक्चर देखी, हमारे साथ, दस मिनट बैठ जानो, हमारे पास बैठो, सुनो, तुम पूजा भी बहुत जल्दी-जल्दी करते हो, एक ही काम को ना पूजा में, पस फूल देदो, हमसे बात त परश्टो करो ना, हमारी मूर्ती को लो, आपने भगवान की मूर्ती को लो के गने लगाया, यह शोदा जी यही करती थी, और आज, इस सोते हुए के पास भगवान जाता है, वह सुदे उजी ने वहां रग दिया भगवान को, माया जो थी, योग माया लेके आने लगे, द देखा, यहां तो सब सो रहे हैं, किसी धर्में भगवान नहीं मिलेगा, दूसरे को जगाने के लिए रोये, जानते हैं क्या क्या भगवान नहीं, पटका पैर कसके, रोने लगे, रुला की जगाया, किसको, इश्वदा जी को, कुछ भी करेगा, इसी को बोलते हैं, सगुन निराकार से सगुन साकार होता है, अज आप सुनने नहीं आये हैं प्रवच्छन, ओ तो इश्वर ने आपको खीचाया आबे, हम बोलने नहीं आया है, ओ तो हमको बताने आया है, भहिया, हाँ, तो हमारे हो, तो हमको मत भूलो, एक पैसा खो जाता है न, देखती परिशान ह जाता है, बच्छा अगर किसी दिन दो घंटे लेट आये, दस बार फोन लगाते हैं, भगवान कता ही पता नहीं, हम चुपें, आप बोलिये का जाके भगवान से, आप अपने भगवान से मापी, मांके बोलिये का भगवान, तो माओ हमारे पास, हमसे बोलो, आप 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 बन करके, जैसे आप खुद कपड़ा पहनते हैं, कभी उनका भी कपड़ा पहना दीजेगा, जैसे आप खुद जल पीते हैं, अच्छा सा जल लगता है, तेखो किता अटंडा गल है, जब आप पानी रखिएगा, आप सुझेगे कि हमारे कनईया कि गले में ये घूड किता अच्छा लगा होगा, आप उनके रिदे में बैठके उनके सुख को देखिएगा, जिस दिन आप बगवान को सुखी करना शुरू करेंगे उस दिन आप भग्त रहेंगे, जेखो सटेरे संडे हनुमान चाली सा पढ़ना बहुत अच्छी बात है, हाँ, कई लोग आप किता से होंगे बात है्यों परुछी रहीं प्यारा थ genialि बात है, आप को सब्हां में आप देखेंगे भिस बहूं कर शुरू हैं माप बहुत थो कीकोदे हम ढों है महां उनके सा बति वहुन हैं। हम लोग इसे पढ़ाते हैं हूं जिख को पढ़ाते हैं उरू अप टहां ट इसे हो जाएंगे ना, उस दिन आप भक्त हो जाएंगे, उसके पहले किवल आस्तिक रहेंगे, बिलीवर से डिवोटी होना, चलिए हम लोग भगवान तो जुरताजी के पास आगा है, कर हम लोग उनकी और लीला देखेंगे, लेकिन ध्यान दी जाएगा, आप अपने आपको नंद बाबा के घर में, या तो माता मानिएगा, या तो पिता मानिएगा, या तो भाई मानिएगा, कुछ संबंद बना के आईएगा, बिना संबंद के नाम आईएगा, इस संसार के संबंद ऐसे खोकने हैं, ऐसे दुख वाले हैं, फिर भी हम को छोड़ते नहीं, जो भग के पास, आपके पास, कोई भी आपको लगेगा हमारा कोई नहीं है, वही कद नहीं आएगा उसके लटकते हुए बाला आप देखिए गा, उसके ऐसे अपगते हुई आँखे गा, उसके बढ़िया सुंदर से जो उसका ललाउट हो देखिए गा, आप आँग बंद कर सब्सक्ini गरी की रिए हैं यह नंद के लिए एक इखानी के लिए यह घुन बीकरनी के लिए तयुक्त कर दिए पारिवार हैं अपने आप पुलता कि कह रहा है अज को को ढूं को बोलटाइ कि हम आप किया, कौन कितना हमारे लिए खुश हो तो यहाँ भगवान बौलते है पत्रम पुष्पम भलम ठुजम तो हमको पत्ता दे दो दो, हमको तुलसी एक तुल्सी का पत्ता दे दो, एक बून पानी दे दो, हम उसे दे खुश हो जाएंगे आप ऐसे भगवान को जो इतनी जल्दी खुश हो जाता है जो आपके प्रेम से रीज जाता है आपके पीछे नाचेगा, गाएगा आपको रिजाएगा आप उससे रीजेंगे नहीं आप उससे प्यार नहीं करेंगे आप उसको छोड़ के चले जाएंगे आप उसको देखी में आपको शरीर छोड़ देंगे यह तो पाप हो जाएगा कल से हम लोग ऐसे प्यारे से भगवान की दिला सुनेंगे और अपने मन को भिगा भिगा के उसको बनाएंगे